अक्सर लोग आर्थिक उन्नति और धन लाभ के लिए ज्योतिषीय उपायों का सहारा लेते हैं। वास्तुशास्त्र के जानकार बताते हैं कि अगर सही विधि के कोई उपाय किए जाएं तो उसका असर जरूर दिखता है, चाहे देर से ही क्यों ना हो। वास्तुशास्त्र में फिटकरी को नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने वाला माना जाता है। इसके उपाय से घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह बढ़ता है, साथ ही घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा तुरंत दूर हो जाती है। इसके अलावा फिटकिरी के उपाय से आर्थिक जीवन से जुड़ी दिक्कतें भी दूर होती हैं। आइए जानते हैं धन लाभ के लिए फिटकिरी के उपाय। धन लाभ के लिए फिटकिरी के उपाय। अगर कोई व्यक्ति अच्छा खासा कमाते हुए धन अर्जित नहीं कर पा रहा है, साथ ही बिना वजह पैसा पानी की तरह बह जाता है, तो ऐसे में उनके लिए फिटकिरी का उपाय मददगार साबित हो सकता है। ऐसे में फिटकिरी के एक टुकड़े को कागज में पलेटकर पस में रखें, साथ ही इसे प्रत्येक 11 दिन पर बदल दें। माना जाता है कि इस उपाय को करने से धन लाभ के कई द्वार खुल जाते हैं। नौकरी के लिए फिटकिरी का उपाय। अक्सर कुछ नौकरी में आ रही समस्या से परेशान हो जाते हैं, जबकि कुछ लोग अच्छी नौकरी की तलाश तो करते हैं, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिल पाती है। ऐसे में अच्छी नौकरी और उसमें सफलता पाने के लिए नहाने के पानी में फिटकिरी मिलाएं और उस जल से स्नान करें। कहते हैं कि इस उपाय को 11 दिनों तक करने से अच्छी नौकरी के लिए ऑफर मिल जाता है, साथ ही नौकरी में प्रमोशन भी मिलता है। बिजनेस में तरक्की के लिए बिजनेस में तरक्की के लिए भी फिटकिरी का उपाय मददगार साबित होता है। अगर आप भी बिजनेस में आर्थिक तरक्की पाना चाहते हैं तो फिटकिरी के एक टुकड़े को किसी लाल रंग के कपड़े में बांधकर अपनी दुकान या घर की तिजोरी में छुपा कर रख दें। इसके अचानक धन लाभ के योग बनते हैं।